कोरोना वायरस महामारी को शुरू हुए दो साल जल्द पूरे होने वाले हैं। इस बीच कई वैक्सीन कंपनियां लोगों को कोरोना के प्रभाव से बचाने के लिए अंतरिम तौर पर टीके लॉन्च करती जा रही हैं। Pfizer, Moderna, AstraZeneca, Bharat Biotech, Sinopharm और आर डी I F के अलावा भी कई और कंपनियां लगातार नई तकनीक वाली वैक्सीन लाने का ऐलान कर रही हैं। हालांकि पोलियो और इन्सेफेलाइटिस जैसे वायरस को खत्म करने के लिए बन चुके श्योर शॉट टीकों की तरह अब तक कोरोना वायरस को रोकने के लिए कोई पक्का इलाज नहीं मिला है। हालांकि अब जल्द ही इस समस्या का समाधान मिल सकता है। अमेरिका के एक सैन्य रिसर्च इंस्टीट्यूट ने कोरोना और सार्स के सभी वैरिएंट के खिलाफ प्रभावी एक डोज वाला टीका विकसित कर लिया है। बताया गया है कि इसे लेकर परीक्षण जारी है और जल्द ही इससे जुड़े ऐलान किए जा सकते हैं। अमेरिकी मैगजीन डिफेंस वन की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका के Walter Reed Army Institute of Research के वैज्ञानिकों ने वैक्सीन को कुछ समय पहले ही तैयार कर लिया था। सेना ने स्पाइक फेरिटिन नैनोपार्टिकल्स के आधार पर इस वैक्सीन का निर्माण दो हज़ार बीस की शुरुआत में ही शुरू कर दिया था। वैज्ञानिकों ने इस वैक्सीन को इस तरह निर्मित करने का लक्ष्य रखा था कि ये कोरोना के सभी आगामी वैरिएंट का भी मुकाबला कर सके। बताया गया कि लैब की तरफ से इस वैक्सीन का जानवरों पर ट्रायल दो हज़ार इक्कीस की शुरुआत में पूरा हो गया था। इसके सकारात्मक नतीजे मिलने के बाद संस्थान ने अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से ह्यूमन ट्रायल का पहला फेज शुरू किया। वॉल्टर रीड के संक्रामक रोग विभाग के निदेशक डॉक्टर केवोन मोदजराद ने इस वैक्सीन के निर्माण की पुष्टि करते हुए कहा है कि इसका परीक्षण का पहला फेज दिसंबर की शुरुआत में ही पूरा हुआ है और इसे ओमिक्रॉन और बाकी मौजूदा वैरिएंट के खिलाफ भी टेस्ट किया गया है। नतीजों को सामने आया कि SpFN Vaccine कोरोना और सार्स के खिलाफ प्रतिरोधक क्षमता को मजबूत करने के साथ इसके अलग अलग वैरिएंट से भी सुरक्षा मुहैया कराता है। डॉक्टर केवुन ने कहा है कि जिस तरह से पिछले दो दशक में वायरस का उभार हुआ है और कोरोना के वैरिएंट भी सामने आ रहे हैं, इससे साफ है कि हमें ऐसी वैक्सीन बनाने के लिए तैयार रहना चाहिए जो बाकी वायरस का सामना करने के लिए भी उपयुक्त हो। देश और दुनिया के हर अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।